Hello friends, welcome back to my kitchen. मैं हूँ रामेश्वरी और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक नई तरह की इडली की रेसिपी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितनी बढ़िया फूली फूली स्पॉन्जी इडली बनकर तैयार हुई है। लेकिन ये हमने बनाई है रात के बचे हुए चावल से। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी हुई है, ये आप देख सकते हैं। और ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो इससे हमारे रात के चावल बेकार भी नहीं जाएँगे और इससे एक अच्छी नई स्वादिष्ट डिश तैयार हो जाएँगी। देखिए कितनी बढ़िया बनी है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में एक कप सूजी को रोस्ट कर लेंगे। इसे हमें पहले रोस्ट कर लेना है ताकि हम इसे ठंडा होने के लिए रख दें, तब तक बाकी सारी तैयारी करेंगे। सूजी को हमें लो फ्लेम पे दो मिनट रोस्ट कर लेना है। इसमें हम किसी घी या ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसे ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे। और अब ये तैयार है। अब देखिए हमने इसमें एक कटोरी जो रात के चावल बचे हैं वो ले ली है मिक्सर ग्राइंडर में। अब हम इसमें आधा कटोरी पानी ऐड करेंगे और अब हम इसे अच्छा से पेस्ट तैयार करना है। इसका एक हमें फाइन पेस्ट तैयार करना है, बिल्कुल चिकना। तो अब आप देख सकते हैं इसका हमने अच्छा पेस्ट तैयार कर लिया है। बिल्कुल चिकना पेस्ट होना चाहिए, देखिए बिल्कुल इस तरीके से। अब हम इसे एक पैन में निकाल लेंगे। इसे एक पैन में निकालने के बाद हमारे पास जो और चावल बचे हुए हैं हम उसका भी पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए हमने ये भी कर लिया है। हमारे पास कुल तीन कटोरी चावल है, तो हम ऐसे ही करके उसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। आपके पास जितना चावल हो उस रेशो से आप सूजी का इस्तेमाल कीजिएगा। मेरे पास तीन कटोरी चावल है तो मैं एक कटोरी इसमें सूजी का इस्तेमाल करी। देखिए ये पिस चुका है और अब ये सूजी भी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इस चावल के मिश्रण में इसे ऐड कर लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप दही। दही खट्टा होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। जब ये खट्टा होगा तभी इसमें अच्छे से खमीर बनेगा और हमारी इडली अच्छी फूली फूली और स्पॉन्जी तैयार होगी। तो अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो रेशो हमने इसमें जो लिया है वन थर्ड है, तीन कप चावल है तो एक कटोरी इसमें हमने सूजी ली है। इसी हिसाब से आप अपना रेशो तैयार कीजिए। अब ये थोड़ा गाढ़ा है तो अब हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे। पानी धीरे धीरे करके ऐड करें, इसे हमें बहुत पतला नहीं करना है। इस मिक्सचर को हमें जैसे हम नॉर्मल इडली बनाने का मिक्सचर रखते हैं उसी तरह का इसका भी मिश्रण होना चाहिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये बैटर अभी भी गाढ़ा है तो हम इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे। पानी आप इसमें थोड़ा थोड़ा ही मिलाएं, एक साथ ना मिलाएं। अगर बैटर आपका पतला हो जाएगा तो इडली फूली फूली और स्पॉन्जी नहीं बनेगी, इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरह से आप इडली बनाएंगे तो आपका एक सुबह का बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट नाश्ता तैयार होगा और ये बच्चों को ज़रूर पसंद आएगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये कैसा लगा, आपको कोई दिक्कत आई हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कीजिए। तो देखिए हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। नमक हम इसमें एक टेबलस्पून ऐड कर रहे हैं, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कर लीजिए। और आधा चम्मच इसमें बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से बैटर में मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब हमने इसे भी अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और अब हमें इसे थोड़ी देर रेस्ट के लिए रखना है ताकि ये सूजी इसमें अच्छे से फूल जाए। तो अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो हमें आधा कप मूंगफली को रोस्ट कर लेना है। इसमें हम कोई ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस इसे ऐसे ही दो से तीन मिनट तक रोस्ट कर लेना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए और इसमें एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए। अब हमने यहाँ पर एक नारियल ले लिया है, इसे बारीक कट कर लिए हैं और लहसुन, अदरक और मिर्च हमने लिए हैं, लाल मिर्च। तो अब हमें इन्हें ग्राइंड करना है। तो इसे हम थोड़ा-थोड़ा दो बार में करके करेंगे, एक साथ नहीं करेंगे। तो आधे नारियल हमने इसमें डाल लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे सूखी हुई लाल मिर्च। तो ये हमने तीन लिए हैं, आप तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हम अब इसमें ऐड करेंगे अदरक। ये हमने एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है और हमने लहसुन की कलियाँ छील लिए हैं दस से बारह। और अब इन सारी चीज़ों को हमें पीसना है, तो थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे जिससे इससे अच्छा फाइन पेस्ट तैयार हो।
तो चलिए इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। हमें इसका बिल्कुल चिकना पेस्ट तैयार करना है। तो आप देखिए ये तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे और जो बाकी बचा हुआ है नारियल उसे भी हमें पीसना है। तो ये नारियल के साथ हमने ये जो भुनी हुई हमारी पीनट्स है, मूंगफली, उसे भी ऐड कर लेंगे और थोड़ा पानी डाल के अब इसका भी एक अच्छा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये हो चुका है। तो अब हम इसे भी इसी के साथ मिक्स कर देंगे।
इडली के साथ nariyal ki chutney हो तो इडली का स्वाद और भी बढ़ जाता है, उसका टेस्ट में और जो मज़ा आता है वो बहुत बढ़िया है। तो अब देखिए ये हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे तड़का लगा लेंगे। तो इसके लिए हमने कढ़ाई में एक चम्मच तेल गर्म कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई। अब जैसे ही ये फूटने लगेगी तो अब हम इसमें डालेंगे मीठी नीम के पत्ते दस से पंद्रह।
दो लाल मिर्च सूखी वाली। और अब हम इसमें जो हमने पेस्ट तैयार किया है उसे डाल देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया तैयार है हमारी चटनी। और जो हमने मिक्सी में हमारा जो भी पेस्ट बचा हुआ था उसमें भी पानी ऐड करके सारा हम इसमें मिला देंगे और अब इसे हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए अब हमने इसमें और पानी मिला दिए हैं मिक्सी के जार में जो हमारा पेस्ट बचा हुआ था वो सब हमें अच्छे से निकाल के इसमें ऐड कर लेना है। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। और अगर आप मिर्च आप और तीखी करना चाहते हैं तो यहाँ स्टेज पर आप थोड़ा मिर्च और ऐड कर सकते हैं। मैं भी कर रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि जो हमने सूखी मिर्च ऐड की है वो उतना तेज़ नहीं है, थोड़ा सा कम तीखी है, इसीलिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं। अब इसे एक बॉयल आने दीजिए। ये बॉयल आ गया है। अब इसके बाद इस गैस को आप बंद कर दें। 20 मिनट हो चुके हैं। अब देखिए ये बैटर और फूल चुका है। तो अब हम इसे एक बड़े बर्तन में निकाल के इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे, क्योंकि जो सूजी थी वो फूल के बैटर को और थिक कर देती है। तो अब हमें इसे थोड़ा सा पतला कर लेना है। और अब इसके बाद हम लेंगे इडली का बर्तन और इसमें हम थोड़ा ऑयल लगा लेंगे, इसे ग्रीस कर लेंगे ताकि इसमें इडली चिपके ना, आसानी से निकल सके। और इसके बाद इसमें हम बैटर डालेंगे। इसमें एक एक चम्मच हम सारे इसमें बैटर डाल लेंगे ताकि इससे अच्छी इडली बनकर तैयार हो जाए हमारी। और अब हम इसे कुकर में रख देंगे, इडली कुकर में, जिसमें हमने पानी डालकर पहले ही गैस में गर्म करने चढ़ा दिए हैं। और अब इस बर्तन को रख कर हम इसे ढक कर ढक कर पका लेंगे।
तो इडली पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, जैसे आपको पता ही है। तो आप देखेंगे दस मिनट में ये कितनी बड़ी हमारी इडली तैयार हो चुकी है। देखिए, हम आपको निकाल के दिखा रहे हैं कितनी आसानी से निकल गई और कितनी फूली हुई और स्पॉन्जी इडली हमारी बनकर तैयार हुई है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया इडली तैयार हुई है और ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। तो हम इसे निकाल लेते हैं। अब ये हमारी नारियल और मूंगफली की चटनी और इडली और कितना बढ़िया हमारा सुबह का नाश्ता तैयार है।
तो देखिए बचे हुए चावल से हमारा कितना अच्छा हेल्दी नाश्ता तैयार हो चुका है। और क्योंकि चटनी नारियल और मूंगफली की है तो वो तो हेल्दी है ही है। अब ये देखिए हम आपको इडली तोड़ के दिखा रही है कितने अच्छा इसमें खमीर आया हुआ, कितनी फ्लफ़ी और कितनी सॉफ्ट ये तैयार हुई है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें प्लीज़ बताइए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.